हेलो स्टूडेंट्स, कैसे? बढ़िया, फर्स्ट क्लास चल सकते हैं आज ICDS 3 में। यस सर, लास्ट सेशन में हम लोगों ने ICDS 2 देखा था, ICDS 2 देखा था, उसके पहले ICDS 1 देखा था, अकाउंटिंग पॉलिसी था, ICDS 2 आपका इन्वेंट्री वैल्यूएशन था। आज आपका ICDS 3 कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड है, कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड है। आपने देखे होंगे बिल्डिंग्स बनते हुए, रोड्स बनते हुए, डैम बनते हुए, ब्रिज बनते हुए, टावर बनते हुए, मल्टीप्लेक्स बनते हुए। यस, हम उसी की बात कर रहे हैं। हम यहाँ सर्विस कॉन्ट्रैक्ट की बात नहीं करेंगे। क्या बोले? मैंने कहा हम यहाँ सर्विस कॉन्ट्रैक्ट की बात नहीं करेंगे, वो बात होगी इसके नेक्स्ट वाले ICDS यानी ICDS 4 में। ओके, ICDS 4 आपका रेवेन्यू से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? देखिए, रेवेन्यू रिकॉग्निशन से रिलेटेड है। और ये वाला जो चल रहा है वो कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट से चल रहा है, तो वेट करेंगे। सर्विस कॉन्ट्रैक्ट आपका ICDS 4 में कवर अप होता है। ये ICDS 3 कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट, आखिर हम क्या बताना चाहते हैं? कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट में जो काम होता है ना, जैसे एक बड़ी बिल्डिंग बनानी है तो मान लो उस पर काम स्टार्ट हुआ 1 जुलाई को और 10 से 15 जुलाई के अंदर अंदर वो 10-12 माले की बिल्डिंग तैयार हो जाएगी। सर क्या बात कर रहे हैं, नहीं होगी। एक हॉस्पिटल बनना शुरू हुआ, उसमें रेजिडेंशियल भी बनाना है, हॉस्पिटल भी बनाना है, ऑपरेशन थिएटर्स भी बनाने हैं, वाटर टैंक भी बनाने हैं, मीन्स इस तरह के अलग-अलग उसमें प्रोजेक्ट्स हैं। मुश्किल से 10 20 25 दिन, एक महीना, 2 महीना, 6 महीने के अंदर ख़त्म नहीं सर, ऐसा नहीं होता, सालों तक ये काम चलते हैं। अब आप बिल्कुल ठीक बोले, सालों तक अगर ये काम चलते हैं, है तो एक कॉन्ट्रैक्ट, है तो एक काम। अब तक ये होता था सामान बेचा, सामान खरीदा, तुरंत नकी किया हिसाब किताब, that was over and we were just generating the income and expenses. Means it was not creating a big problem, it, it was not a big issue, it was not a tough situation. But now the problem arises. जहां पर मान लेते हैं हमने 5 करोड़ का कोई प्रोजेक्ट लिया, अब 5 करोड़ का प्रोजेक्ट लिया, ये 3 साल में चला, 1 year, second year and third year. अच्छा सर, थर्ड ईयर में ये काम हुआ है, थर्ड ईयर में ये काम हुआ है, खत्म हुआ है। अब पहले साल मान लेते हैं कि हमने, मेरी बात ढंग से समझेंगे जो मैं आपको बताना चाहता हूं, थर्टी परसेंट काम कंप्लीट किया, फोर्टी परसेंट, चलो फिफ्टी परसेंट काम कंप्लीट किया और ट्वेंटी परसेंट काम कंप्लीट किया। हम लोग को मालूम है जब हम लोग अपनी अकाउंटिंग मेंटेन करते हैं ना, that is in accordance with the accrual concept, that is in accordance with the accrual concept. और अगर आपको वापस जाऊं पीछे, छोड़ दूं, छोड़ देते हैं, तो अगर हम बात करें तो हम लोग नॉर्मली एक्रूअल कंसेप्ट पर चलते हैं, लेकिन Taxation में हम लोग cash, cash system of accounting as well as accrual system of accounting दोनों से अपनी बुक्स मेंटेन कर सकते हैं। फिलहाल Taxation की बात करते हैं। तो यहां पर हमने काम किया थर्टी, फिफ्टी एंड ट्वेंटी। तो जितना काम किया है उतनी ही तो आप रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करेंगे। इस साल जितना काम किया है रेवेन्यू उसी साल तो रिकॉग्नाइज करेंगे। इस साल जो काम किया है उतनी ही तो रेवेन्यू आप रिकॉग्नाइज करेंगे। The same thing I am just talking about cost as well. Clear है? पक्की बात है। इसी की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आया आपका कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट और कहा गया there are two different methods, there are two different methods to recognise your income. Profit को आप दो तरीके से रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। The first one is completion of contract method कि yes, do not try to recognise any one of your income pari para in all these three years. पारी पारा आपने सारी की सारी रेवेन्यू और कॉस्ट हंड्रेड परसेंट थर्ड ईयर में जब आपका काम कंप्लीट हो ना उस साल शो कर दो, झंझट खत्म करो, काहे के लिए इतनी मगजमारी। लेकिन देखो ना ये बेसिक कंसेप्ट्स के अगेंस्ट चला गया कि नहीं, बेसिक कंसेप्ट के अगेंस्ट चला, अगेंस्ट चला गया कि नहीं। जहां पर यह बोला जाता था एक्रूअल यानी कि जो हमारी इनकम इस साल की है इसी साल शो करेंगे, अगले साल की अगले साल, नेक्स्ट ईयर की नेक्स्ट साल, खर्चों को जो जिस साल का है। That is the basic concept behind that. तो कहा गया this method can not work over here now. अब आपका ये मेथड काम नहीं करेगा, अब ये मेथड काम करेगा जो मैंने बोला, और इसको नाम दिया गया परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड। क्या नाम दिया गया? Percentage of completion method, POCM, या इसको प्रपोर्शन ऑफ कंप्लीशन मेथड भी बोला जाता है। दोनों में से जो आप नाम दें। वैसे नाम जो दिया गया है Taxation में that is percentage of completion method. ये फर्स्ट लाइन से ही क्लियर हो जा रहा है। क्या बोलता है? Section 43 CB provides that for the purpose of determining income under section 43, uh, determining income under the head PGBP, the profit from construction contract shall be on the basis of the percentage of completion method. तो जो ICDS 3 आया है that is in line with the section 43 CB. 43 CB कहता है कि जब आप कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट को यूज करेंगे तो आप परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड को आप यूज करेंगे। तो बट ऑब्वियस है जब ICDS बनाया गया that is in line with the section 43 CB, इसने कहा ठीक है भैया कंप्लीशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट मेथड की तो हम बात ही नहीं करेंगे, बात ही नहीं करेंगे। तो क्या है ये प्रपोर्शन मेथड कैसे कैलकुलेट होता है, इसको आप दो मिनट के लिए काट देंगे ये वर्ड, ठीक है ना। प्रपोर्शन मेथड क्या होता है?
कहा गया अगर कॉस्ट की बात करते हैं तो आज तक टोटल कॉस्ट इतनी लगनी थी, टोटल कॉन्ट्रैक्ट पे इतनी कॉस्ट लगनी थी जिसमें से इतनी लग गई है, तो बताओ परसेंटेज कितना काम हुआ। चलो रहने दो, कॉस्ट आया है तो आगे देख लेंगे जब हम लोग क्वेश्चन अगर करने की जरूरत पड़ेगी तो इसी तरह से रेवेन्यू की बात होगी। फिलहाल इतनी टोटल कॉस्ट लगेगी प्रोजेक्ट में, मान लो 10 करोड़ लगेगी, 10 करोड़ में 6 करोड़ लग चुकी, ओ ओ out of 10 crore total expenditure we have already spend rupees 6 crore. It means 60% work has been done. This is the completion of contract, percentage of completion of contract. तो आप कह सकते हैं इंटू 100 कर देंगे तो ये परसेंटेज में आ जाएगा। चलिए सर ये मालूम है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड की बात करते हैं, this is not the sole method which we know already. ये आपका अकेला मेथड नहीं है। परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड में परसेंटेज निकालने के लिए ये मेथड यूज करो, झंझट खत्म। दो मेथड और हैं। सर क्या बोले आप? मैंने कहा दो मेथड और हैं, surveyor method and physical completion method. Surveyor method जो हमारा वैल्यूअर इंजीनियर सर्टिफाई करेगा कि 50% काम हुआ है, भैया आप मालिक हो, आप मालिक हो, आप कहते हो 50% काम हुआ है, आपकी बात है सर आंखों पर, हम मान लेते हैं 50% काम, because you are a surveyor, you are an expert in that area as well. The third method is physical completion method. मान लो मुझे 4 प्रोजेक्ट पूरे करने थे, 4 बिल्डिंग्स बनानी थी, 4 में से 3 बिल्डिंग्स कंप्लीट हो गई। Now I can say 75% work has already been done. Is it clear? ये है आपका फिजिकल कंप्लीशन मेथड। तो अब कोई दिक्कत नहीं आएगी, बिल्कुल नहीं आएगी सर। हमने यहां पर ही शुरू में ही आपको ये 3 मेथड बता दिए, जबकि मुझे ये आपको आगे बताने थे, तो अब मैं आपको आगे नहीं बताऊंगा, मैंने बता दिए, ठीक है ना। क्योंकि या-, यहाँ पर जरूरत आई, मैंने यहीं पर आपको कोट करके यहाँ पर इसका मैटर खत्म कर दिया। आगे आएंगे ये चीज़ें, लेकिन आगे मैं नहीं बताने वाला। तो मैंने अब तक आपको इतना बोला कि चूंकि सेक्शन 43 सी बी रिकमेंड करता है कि आप completion of percentage of completion of contract method use करेंगे कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट के केस में, तो हमारा ICDS 3 भी उसके लाइनअप में बनाया गया। फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, 3 मेथड बताए गए परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड में। नॉर्मल फॉर्मूला मेथड जो मैंने आपको बताया, इतनी टोटल कॉस्ट लगेगी, इसमें से इतनी लग चुकी है तो 100 में कितनी लगी है, तो ये आपका काम पूरा हो गया। दूसरा बताया गया कि, अ, सर्वेयर मेथड जो एक्सपर्ट बोलेगा हम उसको मान लेंगे, और थर्ड बताया गया, अ, फिजिकल कंप्लीशन मेथड, ठीक है ना। चलिए कहां पर नहीं लगेगा मैंने बता दिया, सर्विस कॉन्ट्रैक्ट के केस में ये हमारा ICDS एप्लीकेबल नहीं होगा। टाइप, जब हम टाइप ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं, चूंकि मैं ये मानकर चलता हूं कि आपने पढ़ा होगा कॉन्ट्रैक्ट Costing, नहीं पढ़ी है तो भी कोई दिक्कत नहीं, ये सारी चीजें आपको कॉन्ट्रैक्ट Costing बताई जाएंगी। कॉस्ट प्लस मेथड होता है, फिक्स्ड प्राइस कॉन्ट्रैक्ट मेथड होता है। सर ये cost plus contract fix cost क्या होता है? मेरे पास कोई यह कहता है ये 5 माले की बिल्डिंग बना दो, मैंने कैलकुलेशन किया, मैंने कहा ठीक है इस 5 माले का हम आपसे 2 करोड़ लेंगे। This is fixed price method. अब अगर ज्यादा लग गया वो मेरा घाटा, बचा लिया तो मेरा फायदा। मेरी बात समझना, this is a fixed cost. अब सामने वाला मुझे 2 करोड़ दे देता है according to the agreement, now I have to complete each and everything as per the deed, irrespective of the fact whether the cost has been increased or decreased, not at all. और लेकिन अगर मुझे डाउट है, मार्केट फ्लक्चुएशंस बहुत नीचे ऊपर है, अप एंड डाउन है, तो उस केस में हो सकता है मैं बोलूं भैया सामने वाले से भैया मुझसे नहीं हो सकता इस तरह से, आप हमसे फिक्स अमाउंट पूछ रहे हैं, I am not capable to find out the exact amount because this is the new work to me, और जब मैं करूंगा तो हो सकता है कुछ काम नीचे ऊपर हो जाए, या मार्केट में फ्लक्चुएशंस बहुत हैं मटेरियल और लेबर के रेट में, I can't say you a definite amount. तो लेट इट बी, हम एक काम कर सकते हैं कि जितनी भी कॉस्ट लगेगी उसमें आप हमको 15% ऐड करके दे देना। मैंने सामने वाले से ही बोला, तो सामने वाला कह रहा है कि 15% तो ज़्यादा होता है। मैंने कहा देख कॉस्ट जितनी लगेगी वो हम, ये तो तुम्हें पता होगा कि कॉस्ट कितनी। उसने कहा मुझे कैसे पता चलेगा? मैंने कहा तू ऑडिट करवा लेना ना, जिसको हम लोग कॉस्ट ऑडिट बोलते हैं। मैंने सामने वाले को एक परमिशन दी, I am a contractor. <laughs> मैंने सामने वाले को कहा you are a contractor and I am just giving you a permission, और I am just allowing you to get the tax audit, sorry to get the cost audit of mine this one project. आप जब कॉस्ट ऑडिट करा लोगे you will be satisfied that this one cost has been already used by me और spended by me. Now add 15% as a markup on that value. आप वो पैसा हमको दे दोगे, आप भी सेटिस्फाई रहोगे, whatever the amount you are paying that is genuine one. सामने वाले ने कहा ठीक है। अब दो मेथड हो गए, the first one is fixed price method and the second one is cost plus method. Cost plus का मतलब plus means percentage of profit, 10 हो, 12 हो, 13 हो, 15 हो, whatever the case it is. Is it clear? तो दो मेथड बताए गए। कितने मेथड बताए गए? दो मेथड बताए गए। और कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स में होता है ना कि भाई हम फिक्स 2 करोड़ ले ले रहे हैं, तीसरा तो ये भी हो सकता है ना, मैंने सामने वाले भैया 2 करोड़ फाइनल लेकर के चलो, लेकिन अगर मटेरियल लेबर के दामों में कुछ फ्लक्चुएशंस हुआ तो हम कुछ उसमें ऐड करेंगे, तो उसको कहते हैं दोनों का मिक्सचर। और दोनों का मिक्सचर होता है तो उसको हम कहते हैं एस्केलेशन क्लॉज। कौन सा क्लॉज? एस्केलेशन क्लॉज। तो आपने ये कॉन्ट्रैक्ट Costing में पढ़ा होगा। अच्छा, कैसे कैलकुलेशन होता है कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट एंड रेवेन्यू का, अब हम जरा उसके बारे में बात कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल सा ICDS है, बहुत ही सिंपल सा ICDS है, केवल कुछ चीजें आपको कंसोलिडेट करके यहां पर सेट कर लेनी है।
<clears throat> होता क्या है ICDS में, जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में आएंगे ना, जब प्रैक्टिकल लाइफ में आएंगे तो जब कैलकुलेशन करेंगे तो, अ, आपका ना तीन चीज़ें आएगा, एक तो ICDS, एक एएस और एक इंड एएस, ये तीन चीज़ें आएंगी। ये कुछ और बोलता है, ये कुछ और बोलता है, ये कुछ और बोलता है। सेम कॉन्ट्रैक्ट पर इसकी वैल्यू कुछ और आएगी, इसकी वैल्यू कुछ और आएगी, इसकी वैल्यू कुछ और आएगी। मान लो हम जिस कंपनी की बात कर रहे हैं उस कंपनी में एएस यूज होता है, जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं वहां एएस यूज होता है, कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट की कंपनी है, उसने एएस यूज किया। अब उस एएस के हिसाब से जो प्रॉफिट आया है उसमें प्लस या माइनस एडजस्टमेंट्स करने पड़ेंगे, उसमें प्लस या माइनस एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे ताकि हम टैक्सेबल वैल्यू तक पहुंच सकें। इसी तरह जिसको हम लोग कहते हैं रिकंसिलिएशन, जिसको हम लोग कहते हैं रिकंसिलिएशन, प्रैक्टिकल लाइफ में इसी को यूज करते हैं आप लोग। अगर आप लोग वैसे आप लोग के स्टडी मैट वगैरह में नहीं दिया है तो that's why I am not going to tell you these things. तो ये प्रैक्टिकल लाइफ में यूज होता है कि जब आप यहाँ पर आते हैं इंड एएस की बात करते हैं तो यहाँ पर भी प्रॉफिट कुछ और आएगा, that is not in equal with AS. तो यहाँ पर प्रॉफिट कुछ और आएगा उस कंस्ट्रक्शन कंपनी के केस में। अब इस प्रॉफिट को हमें रिकंसाइल करना पड़ता है ICDS के बराबर लाने के लिए। जैसे आप रिकंसाइल करते थे पासबुक और कैश बुक को ना, याद आया होगा बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट, उसी तरह यहां पर भी रिकंसिलिएशन किया जाता है। फिलहाल हमको वहां पर नहीं जाना। Calculation of contract revenue and cost, और बहुत ही आसान है, वो भी कोई टफ नहीं है, लेकिन ठीक है, let it be. Calculation of contract revenue and cost. Revenue, initial amount of revenue agreed to the contract including retentions. Revenue का मतलब है कि जो मुझे सामने वाले से लेना है। I am a contractor, I am a contractor. अगर मेरी आपसे दो करोड़ में बात हो गई है, this is mine revenue, this is mine revenue. Variation of, uh, in contract for claim and incentives if reliably measured. तो हो सकता है कि फ्यूचर में कुछ वेरिएशंस हो कॉन्ट्रैक्ट में, आप कहें ये भी बना दो, आप कहें वो भी बना दो, अच्छा थोड़ा ये भी सुधार कर लो, हम एक्स्ट्रा पैसा दे देंगे, अच्छा ये चीज़ भूल गए थे इसको ऐड कर लो, तो ठीक है हम उसको भी मान लेंगे। आप, मैं कुछ क्लेम करता हूं, आपने मुझे शाबाशी दी सही समय पर जल्दी काम करने का, कुछ इनाम देना है तो वो क्लेम और इंसेंटिव्स भी मैं अपनी रेवेन्यू का हिस्सा मानूंगा। मान लीजिए आपने कहा एक साल के अंदर, मैंने कहा दस महीने का, तुमने कहा, आपने कहा भैया दस महीने के अंदर काम कर दोगे ना, मेरी ओर से ये पांच लाख रुपए एक्स्ट्रा, भैया कर दिया काम। तो वो जो क्लेम और इंसेंटिव्स हैं that is also the part of the revenue. तो initial amount of revenue agreed to the contract including retention. Retention का मतलब क्या होता है? ये होता है रिटेंशन। रिटेंशन का मतलब ये होता है कि मैं किसी का काम कर रहा हूं और सामने वाले से मैंने कहा देख तेरा काम फिफ्टी परसेंट हो गया, मैंने सामने वाले से कहा देख तेरा काम फिफ्टी परसेंट हो गया, मुझे पैसा दो। उसने कहा लो, उसने मुझे फोर्टी परसेंट दिया, टेन परसेंट रोक दिया, and he is not going to retain the amount At its own condition, that is according to the agreement. क्योंकि हो सकता है अगर मैं जिस जितना मैंने काम किया अगर वो उतना पैसा दे दे और मुझे इस काम में नुकसान होगा तो मैं तो रफू चक्कर हो जाऊंगा। हो सकता है ना? अरे मानते हो या नहीं मानते हो? मान लो मैं आपका काम कर रहा हूं, मैंने आपका काम लिया दस लाख रुपए में, दो मिनट के लिए आपकी मैं बात करता हूं, मैंने आपके काम पर पांच लाख रुपए खर्च कर दिए, मैंने आपसे कहा पांच लाख रुपए दो, मुझे मालूम है कि फ्यूचर में मुझे इस कॉन्ट्रैक्ट में जो मैंने आपके साथ किया उसमें घाटा होगा क्योंकि एक्चुअल में कॉस्ट दस लाख से ज़्यादा जाएगी और मुझे कुछ बचेगा नहीं, तो आपने मुझे पांच लाख दे दिया, मैं तो लेकर के पैसा भाग जाऊंगा, या मैं आपका काम करूंगा ढीले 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 आराम से, आपको मैं फंसा करके रखूंगा। ये एक जो नॉर्मल होता है उसकी बात मैं बता रहा हूं, ये नहीं कि मेरे ऊपर ले लेना, <laughs> तो जो नॉर्मल होता है उसकी मैं बात बता रहा हूं। तो अब एक बात बताओ, यहां पर रिटेन किसने किया? आपने किया। मान लो पांच लाख मैंने मांगा, आपने मुझे चार लाख दिया, कहा कि एक लाख हमने रिटेन किया है, बाद में हम देंगे। This is called retention. अब ये रिटेंशन आप मुझे देंगे ये तो तय है, आज नहीं तो बाद में, काम होने के बाद, लेकिन मुझे मिलेगा जरूर। और ये आपने जो रिटेन किया ना पैसा, this is as per the agreement. ठीक है, क्लियर है, सारी कहानियां लिखी है। ये होता है आपका रेवेन्यू। तो जितना भी मुझे आपसे मिलना है वो मेरी सारी रेवेन्यू, जो मुझे फ्यूचर में क्लेम इंसेंटिव्स मिलेंगे वो भी मेरी रेवेन्यू, जो रिटेंशन आपने रखी है वो मुझे मिलेगी वो भी मेरी रेवेन्यू। लेकिन according to the accounting standards या ICDS एक चीज तो कॉमन है, वो ये कि कोई रेवेन्यू रेवेन्यू की तरह तभी मानी जाती है जब उसके कलेक्शन की पूरी की पूरी सर्टेनिटी हो, रीजनेबल सर्टेनिटी हो कि हाँ वो पैसा मिल जाएगा, पैसा आपने रोका है ना, I am hundred percent sure that the amount will be recovered because I am very much I am very much angry नहीं, I am very much agree to execute my work on timely, okay, and I will do that, ये मुझे मालूम है। कॉस्ट की अगर बात करें, कॉस्ट में क्या क्या शामिल होता है, जिस तरह रेवेन्यू आपने देखा उसी तरह कॉस्ट में क्या क्या शामिल होगा। कॉस्ट में शामिल होता है direct cost, attributable cost, contract securing cost, interest. ये चीज याद रखेंगे, ये चीजें शामिल होती हैं। लेकिन, लेकिन इसमें वो इंटरेस्ट, वो कैपिटल गेन, वो डिविडेंड शामिल नहीं होंगे जिसको Income Tax कहता है ले जाओ बेटा अदर सोर्सेज में। कोई भी ऐसा इंटरेस्ट, कोई भी ऐसा capital gain, capital gain capital gain में जाएगा, कोई भी ऐसा इंटरेस्ट और डिविडेंड जो अदर सोर्सेज में जाएगा या Taxation के हिसाब से किसी और हेड ऑफ इनकम में जाएगा, तो भैया टैक्स Law को फॉलो करो। मैंने आपको पहले भी बताया, अगर इन केस ऑफ कंफ्लिक्ट, अगर दोनों में कंफ्लिक्ट होता है हमारे, अ, अ, ICDS और Taxation Law में, then follow the taxation law.
ठीक है ना। नॉन एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट को हम एक्सक्लूड कर देंगे, जिसको हम इजीली एट्रीब्यूट ना कर सकते, ये कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड है। मैं कॉन्ट्रैक्टर हूं, मैंने एक साथ दस लोगों का काम लिया हुआ है, मैं किसी दूसरे कॉन्ट्रैक्ट पर खर्चा करूं, मैं इससे बोलूं देख तेरे पर खर्च हुआ है, वो कहेगा मेरे पर कहां खर्च हुआ है, मैंने कहा नहीं तेरे पर ही खर्च हुआ है। भाई जो चीज डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है, जो मैंने आपका काम लिया है वो आपके ऊपर एट्रीब्यूटेबल है, direct cost, attributable cost, interest cost, contract securing cost, तो ये सारी कॉस्ट आपकी कॉस्ट में जाएगी। नॉन एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट को हम आपके ऊपर शामिल नहीं कर सकते, ठीक है ना। और इंसिडेंटल इनकम को भी शामिल नहीं करेंगे, कैपिटल गेन कैपिटल गेन में जाएगा, इंटरेस्ट एंड डिविडेंड जैसा कि Taxation Law बोलेगा, ये बोला है, बोलो बोलूंगा तो बोलोगे कि बोलता है। अब आते हैं इसके ऊपर रिकॉग्निशन की बात करते हैं, रिकॉग्नाइज कैसे करते हैं। रिकॉग्निशन के लिए ना मुझे इसी एग्जाम्पल में जाना पड़ेगा, मैं वापस आता हूं, फिर उसके बाद ये चार्ट में आपको दिखाऊंगा। Hardly it will take one to two minutes after completion of this one thing. मैंने कहा ये ईयर वन है, मैंने कहा ये ईयर टू है, ईयर थ्री है, टोटल मिलाकर पांच करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट है। इस साल काम हुआ है thirty percent, fifty percent and twenty percent, और टोटल प्रोजेक्ट है आपको मालूम है फाइव करोड़ का, कितने का? तो चलो भाई डेढ़ करोड़ की इनकम यहाँ, टू पॉइंट फाइव करोड़ की इनकम यहाँ और वन करोड़ की इनकम यहाँ। दो मिनट के लिए ढंग से समझना। आ, जब मैं इसको अब प्रैक्टिकली बात करूंगा, फर्स्ट ईयर में थर्टी परसेंट काम हुआ, मैंने अपनी इनकम मान ली वन पॉइंट फाइव करोड़। एग्री? एग्री? हाँ सर, कोई डाउट नहीं। दूसरे साल जब सर्टिफिकेट मिलेगा ना, I get the certificate of eighty percent work, क्योंकि सामने वाला जो वैल्यूअर या, अ, सर्वेयर है वो एट्टी परसेंट का सर्टिफिकेट देगा। वो ये नहीं कहेगा पिछले साल कितना काम हुआ इस साल, वो कहेगा भैया टोटल बिल्डिंग का एट्टी परसेंट स्ट्रक्चर पूरा हो चुका है। एट्टी परसेंट मीन्स फोर करोड़। इनकम कितनी शो करें? सर सर ये क्या बात कर रहे हैं, पिछले साल वाला माइनस भी तो करिए। अच्छा अच्छा ये गलती हो रही थी ना, देखो ढाई करोड़, आ तो वही गया ना आंसर। <laughs> ये वही चीज है। Total contract revenue accumulative basis पर, किस बेसिस पर? एक्यूमुलेटिव बेसिस पर, ये याद रखेंगे, शायद हमने लिखा नहीं है कहीं, इस बेसिस पर, और माइनस कर लेंगे जितना भी प्रीवियसली रिकॉग्नाइज्ड होगा, तो इस साल कितना रिकॉग्नाइज करना है। In the same way, now I am saying you in the same way, in the same way contract cost को भी रिकॉग्नाइज किया जाएगा, जितना इस साल करना है, जितना पिछले साल तक कर चुके हैं, deducted and get the amount of cost which is to be recognised in this current year. Okay, <clears throat> क्लियर हुआ? बिल्कुल क्लियर है सर। ये आपने Costing में पढ़ा होगा डब्ल्यू आई पी के बारे में कि जो डब्ल्यू आई पी होता है, जितना पैसा मिलता है, सर्टिफाई होता है। मान लो कि मैंने ना, अ, 5 करोड़ का प्रोजेक्ट था, ये रेवेन्यू थी कॉन्ट्रैक्ट की, और मुझे मालूम था इस पर जो कॉस्ट आएगा that would be around 4 crore, ठीक है ना, मेरी बात ढंग से समझना, 2 मिनट लगेगा। 4 करोड़ की कॉस्ट आएगी और कहा गया 80% काम पूरा हो गया है। कितना परसेंट काम पूरा हो गया है? 80%। ओके, तो इसका मतलब कॉस्ट की अगर मैं बात करूं तो मुझे 3.2 करोड़ तक का कॉस्ट रिकॉग्नाइज करना चाहिए, हाँ या ना? सामने वाले ने मुझे 80% टोटल देना था रेवेन्यू का, यानी 4 करोड़। उसने 25% रिटेंशन मनी रोक ली और मुझे दिया 3 करोड़, या छोड़ दो रिटेंशन मनी, मारो गोली, वर्क जो सर्टिफाई हुआ 80% के बराबर हुआ, हाँ या ना? 70% सर्टिफाइड हुआ 70%, तो मिला कितना रेवेन्यू? 3.5 करोड़, हाँ या ना? सर नहीं समझ में आया, मैं दोबारा बोलता हूँ, क्वेश्चन हमसे फ्रेमिंग गलत हो गई, कोई दिक्कत नहीं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब बोलूँ, रेवेन्यू थी 5 करोड़ की, कॉस्ट थी टोटल 4 करोड़ की एक्सपेक्टेड, 70% कहा गया काम पूरा हुआ, 70% काम पूरा हुआ, इसका मतलब मैंने 70% इसका पैसा लगा दिया होगा, अब तो ठीक है। लेकिन एक्चुअल में जब मैंने कैलकुलेशन किया तो मैंने ना 3 करोड़ रुपए स्पेंड किए थे एक्चुअल, और ये सर्टिफाइड है, इसका मतलब इसके ऊपर काम हुआ है, work done but not certified, याद आया होगा, वर्क डन वर्क अनसर्टिफाइड। तो कुछ काम पूरा हो गया, सर्टिफाई हो गया, दो तरह से, work certified and work uncertified. जो वर्क सर्टिफाइड होता है ना, दैट मींस कि ये सेल हो गया, सेल हो गया, सेल हो गया, जितना सेल हुआ उतना आप रेवेन्यू दिखा देते हो, इनकम सेल प्राइस पर दिखाते हो। सर्टिफाइड होने का मतलब now I am hundred, this is 100% sure that I will recover to the, to that extent of certification of the amount. Is it clear? लेकिन जब हमने इसको कॉस्ट से कंपैरिजन किया तो एक्चुअल में कॉस्ट जानी चाहिए थी 2.8 करोड़, जबकि चली गई 3 करोड़। तो मैं देख भी रहा हूं कि whatever the work I have done that is beyond 70%, ठीक। तो ये जो एक्स्ट्रा लगा है ना 20 lakh, this is cost to me, यहां कह सकते हैं कॉस्ट ऑफ स्टॉक। और स्टॉक को हम हमेशा कॉस्ट पर ही शो करते हैं, स्टॉक को हमेशा कॉस्ट पर ही शो करते हैं। तो work uncertified is to be shown at their cost, while work certified is to be shown at their sale value और रेवेन्यू। क्लियर है?
इतना हिंट बहुत है, डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है ना, मुझे मालूम ही नहीं है। पूछो क्यों, आपने पढ़ रखा है, लेकिन अब पढ़ भी नहीं रखा तो मैं क्या करूं, कितना डिटेल में बताऊं, मैंने आपको बता दिया। एक बार और बोलूं, एक बार और बोलूं, बोलते क्यों नहीं सर, हम कैसे बोल सकते हैं। अच्छा जी, दोबारा बता देते हैं आपको। डिलीट, नया एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये मिस्टर एक्स है, ये मिस्टर वाई है। मिस्टर एक्स ने कंस्ट्रक्शन का काम किया और ये 70% काम पूरा हो गया। कितना? ये लगभग जब सर्टिफिकेट मिला, कहो तो इसकी भी अब कहानी सुना दूं। लो, होता क्या है असल में, है क्या कि अगर कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा तो मुझे भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिलने वाला। कहानी सुने कि ये आता कहाँ से है, थोड़ा और पीछे जाते हैं कहानी को लेकर के। होता क्या है कि मुझे मालूम है कि मैं किसी का काम कर रहा हूँ और ये बहुत बड़ा काम है, पैसा फंस सकता है, मुझे जल्दी से जल्दी सामने वाले को बताना है कि मैंने आपका इतना काम कर लिया, वो मुझे पैसा दे देगा और मैं जितना बोलूँगा उसका 80% ही देगा, 20% वो रिटेन कर लेगा। I know very well. Okay, मैंने उसको फ़ोन करके कहा भाई तेरा काम ना 70% कंप्लीट हो चुका है। उसने कहा अच्छा, आया देखा 70% ना बाबा ना, 70% कहाँ से काम पूरा हुआ है, कहाँ से हुआ है? मैंने उसको बताया था अपने हिसाब से, अपनी कॉस्ट के हिसाब से, लेकिन उसको समझ में नहीं आया। मैंने कहा ठीक है, हम वैल्यूएशन करवा लेते हैं, सर्टिफाई करवा लेते हैं कि कितना काम हुआ है। अब एक बात बताओ, सर्टिफाई हम कब करवाएंगे? अगर हम बात कर रहे हैं फर्स्ट अप्रैल 22 थर्टी फर्स्ट मार्च 21 की, चूंकि मेरे पास पास्ट ईयर का बहुत सारा एक्सपीरियंस है, I know very well कि सर्टिफिकेशन हमको लेने में टाइम लगता है। ऐसा नहीं है वैल्यूअर को आज बोला तो शाम तक वो सर्टिफिकेट दे देगा, वो आएगा दो बार हमको दौड़ाएगा, वो खुद भी दौड़ेगा, साइट विजिट करेगा, सारा डिटेल्स और कैलकुलेशन नोट करेगा और कुछ दिन के बाद हमें देगा। अच्छा, मैंने उसको दस मैंने उसको 10 मार्च 2021 को ही बुला लिया था, वैल्यूअर को, सर्टिफायर को, जो सर्टिफाई करेगा। मैंने कहा भैया देख लो जल्दी जल्दी, 31 मार्च आने वाली है और ज़रा इसको सर्टिफाई कर दो। उसने सारा डेटा कलेक्ट किया और चला गया। उसने मुझे 28 मार्च को बताया कि मैंने जो काम पूरा किया है ना, that is 70%। अब जैसे ही ये यहां से गया 10 मार्च को, जब उसने सारा रिकॉर्ड लिया और गया, उसके बाद मैंने काम बंद कर दिया। मैंने लेबर से कहा चलो चलो उतरो उतरो उतरो, सब लोग जाओ अपने अपने घर आओ, अब 1 अप्रैल को आना, 1 अप्रैल को मूर्ख बनाना एक दूसरे को फुल डे पर।
अब ऐसा तो होता नहीं काम, सारे वर्कर अपनी जगह लगे हुए हैं। 10 मार्च को वो आया था, टेंथ ऑफ मार्च को वैल्यूअर अपना हिसाब किताब लेकर के चला गया। उसने मुझे ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च को इसकी डिटेल दी कि 70% काम पूरा हो गया। लेकिन 10 मार्च से लेकर 31 मार्च तक मैंने काम रोका नहीं, it was still going on. और जो काम हुआ, इसका मतलब जो हमें सर्टिफिकेट मिला 70% का, वो मिला है टेंथ ऑफ मार्च तक का। अब सामने वाले के पास मैं जो सर्टिफिकेट रखूंगा, मैं रखूंगा ये 70% वाला, और सामने वाला जो मुझे पैसा देगा वो 70% का 80% देगा और 20% रिटेन कर लेगा। मेरी बात ढंग से समझें, वो ये नहीं बोलेगा कि अच्छा उसके बाद भी आप काम करते हो, वो सर्टिफिकेट देगा और अपना पेमेंट करेगा, बात खत्म। अब समझ में आई बात, क्लियर है? तो ये जो डिफरेंस आता है ना 10 मार्च के बाद 31 मार्च तक, ये ऐसा वर्क है जो वर्क नॉट सर्टिफाइड है, और वर्क सर्टिफाइड ना होने की वजह से ये स्टॉक का काम करता है। और आपको मालूम है स्टॉक हमेशा किस पर, कॉस्ट और एनआरवी which ever is less, तो नॉर्मली स्टॉक कॉस्ट पर ही शो किया जाता है। और जो वर्क सर्टिफाइड हो चुका है, मेरी बात ढंग से समझें, वो आपका सेल को शो करता है। सेल हो गया इतना सामान, और सेल हमेशा सेल वैल्यू पर दिखाया जाता है। अब आपको इसमें भी डाउट नहीं होना चाहिए। अच्छा, सेल वैल्यू दो तरह से होती है, जिसका पेमेंट रिसीट हो चुका होता है और नॉट रिसीट होता है। पेमेंट जो रिसीट होता है वो ठीक है, और जो नॉट रिसीट है, यहां पर 2 मिनट के लिए आप मान लीजिए वो रिटेंशन मनी है, 2 मिनट के लिए, हो सकता है बाकी भी ना मिला हो, फिलहाल हम ये मानकर चलते हैं। Is it clear? पक्की बात है, सारा कंसेप्ट अब बिल्कुल चंगा मंगा। <clears throat> ये आप कहानी देख लेंगे नीचे, उसी की बात है। अनसर्टिफाइड वर्क की, उसको कॉस्ट पर शो किया गया है। हम आपको अब लास्ट टॉपिक बता रहे हैं, देखिए आगे लास्ट पॉइंट पर हम लोग आ गए। वाह भाई वाह, कुछ भी नहीं था इसमें। और ये इंपॉर्टेंट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, कंबाइनिंग और सेगमेंटिंग कॉन्ट्रैक्ट। सेगमेंटिंग कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता है? लग तो रहा है एक contract, but this is not a single contract, this is a consortium of different different contract. There are so many separate contract. Now agreement is done in a single contract. ढंग से समझें, a single contract may represent more than one identifiable contract और one or more separate contract may represent a single contract. दोनों चीजें हो सकती हैं। कई कॉन्ट्रैक्ट अलग-अलग है लेकिन वो एक कॉन्ट्रैक्ट में हो सकता है, जबकि कोई कॉन्ट्रैक्ट एक दिखता है लेकिन होता वो कई है। ये क्या है? इसको हम कहते हैं सेगमेंटिंग और कंबाइनिंग कॉन्ट्रैक्ट। सेगमेंटिंग कॉन्ट्रैक्ट क्या कहता है? एक को अलग-अलग कर देना। एक कॉन्ट्रैक्ट दिख रहा है, बताया गया है एक कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन ICDS को अप्लाई करने के लिए हमको उसको कई अलग-अलग कॉन्ट्रैक्ट में बांटना पड़ेगा।
Segmenting of construction contract means dividing a single contract into two or more separate contract in a such a way that ICDS can be applied separately on every contract and profit as well. जी अब क्लियर हुआ? यस सर, अब बिल्कुल क्लियर है। अब कोई डाउट? नो नो। ऐसा कब होता है? ऐसा कब होता है? हमको दिखाया गया एक कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन है वो अलग-अलग, क्योंकि हर एक कॉन्ट्रैक्ट का अलग-अलग निगोशिएशन किया गया है, हर एक कॉन्ट्रैक्ट का अलग-अलग प्रपोजल तैयार किया गया है, हर एक कॉन्ट्रैक्ट का अलग-अलग प्रपोजल तैयार किया गया है, हर कॉन्ट्रैक्ट को अलग-अलग निगोशिएशन लाया गया। उस कॉन्ट्रैक्ट का कितना लोगे, उस कॉन्ट्रैक्ट का कितना लोगे, उस कॉन्ट्रैक्ट का कितना लोगे, चलो अब सब मिलकर के एक कॉन्ट्रैक्ट का हिसाब, मतलब एक हम लोग कॉन्ट्रैक्ट बना लेते हैं। मैं भाई थे डिफरेंट डिफरेंट तीन चार कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन हमने उन सब पर निगोशिएशन अलग-अलग किया, सारे कॉन्ट्रैक्ट अलग-अलग सेपरेटली थे, और हमने केवल एक बेस बनाया कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट, वो एक बनाया, ठीक है ना। अब कैसे पता चलेगा सर, आप कैसे बोल सकते हैं ये कॉन्ट्रैक्ट अलग-अलग हैं? आप, आपको कोई सपना आ रहा है, जब वो सामने वाला बोल रहा है एक है तो एक है, अरे भाई मैं कर रहा हूं, मैंने सामने वाले से कहा ये काम करो, ये काम करो, ये काम करो, ये काम कितने में करोगे? उसने कहा एक करोड़ में, मैंने कहा डन। ये काम कितने में करोगे? कहा दो करोड़, मैंने कहा not done, किनारे हो जाओ। चलो वो काम कितने में करोगे? कहा तीन करोड़, मैंने कहा डन। देखो ना, दिस इज द निगोशिएशन. और अगर वो कॉन्ट्रैक्ट एक ज्वाइंट रहता तो क्या मैं कहता छोड़ो तुम रहने तो दूसरे से करवा लेंगे। ये तभी पॉसिबल है जब वो अलग-अलग कॉन्ट्रैक्ट थे। हाँ, निगोशिएशन हर एक कॉन्ट्रैक्ट का अलग-अलग हो रहा था और कॉन्ट्रैक्टर के पास ये पावर था कि किसी भी कॉन्ट्रैक्ट को वो अपनी प्राइस पर एग्री करे या ना करे, ये उसके ऊपर था। तो और सारे कॉन्ट्रैक्ट के लिए एक ही एग्रीमेंट प्रपोजल तैयार किया गया था। The cost and revenue of each contract are can be identifiable. हर एक कॉन्ट्रैक्ट की कॉस्ट एंड रेवेन्यू हम अलग-अलग आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर ये तीनों कंडीशन फुलफिल होती हैं, ऑल थ्री, तो उसको हम कहेंगे सेगमेंटिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। अब आते हैं कंबाइनिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट क्या कहता है। दिखते तो अलग-अलग है, उल्टा, ये मैंने अलग एग्रीमेंट किया, वो मैंने अलग एग्रीमेंट किया, ना ना, दो all those contracts are the part of the single contract, first thing, ठीक है ना। और उन सबके लिए हमने अलग-अलग प्रपोजल तैयार किए, लेकिन सबके लिए बात एक ही साथ बैठकर बताओ ना सबका कितना लोगे <laughs> उस समय, और सब एक दूसरे से इंटर रिलेटेड थे। तो group of contract they were inter related, contracts are performed concurrently और इन अ कंटिन्यूअस सीक्वेंस। सारे कॉन्ट्रैक्ट इसके खत्म होने के बाद ही ये काम शुरू होगा, इसके खत्म होने के बाद ही ये काम शुरू होगा, तो कंटिन्यूअस एंड कंकरेंट बेसिस पर था, तो उसको हम कहेंगे सिंगल कॉन्ट्रैक्ट। तो होने पर ये अलग-अलग हैं, प्रपोजल अलग-अलग तैयार किए गए हैं, लेकिन है वो एक कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा। तो ICDS को हम एक कॉन्ट्रैक्ट मानते हुए अप्लाई करेंगे। पहले वाले केस में, अ, जो मैंने बताया, अ, सेगमेंटिंग और ये Segmenting of contract, segmenting of contract मैंने बताया कि दिखता तो ये अलग-अलग है, एक है, लेकिन होते अलग-अलग हैं। कंबाइनिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में दिखते वो अलग-अलग हैं, लेकिन उनको कर हम एक लेते हैं। अच्छा जी, एडिशनल एसेट होता क्या है कि सामने वाले को मैंने कहा ये चार कॉन्ट्रैक्ट करोगे, उसने कहा हाँ, अलग-अलग मिलाकर या मिला करके टोटल मिलाकर दस करोड़ रुपए देने हैं। जब काम कंप्लीट होने वाला था मैंने कहा सुन ना, वो वाटर टैंक एक और बना दो, गड़बड़ हो गई, एक और वाटर टैंक, एडिशनल एसेट है ना, एडिशनल है ना, तो एडिशनल का क्या होगा, निगोशिएशन अलग से होगा। मैं कहूँगा भैया उस वाटर टैंक का इतना लेंगे, this is a separate asset, this is a separate contract, ये बिल्कुल सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा। उसका निगोशिएशन भी अलग होता है और उसके लिए बातचीत अलग से होती है, एडिशनल एसेट होती है। Additional asset differ significantly in design, technology of function, price of additional assets is negotiated separately, that's it. ये आपका खत्म हो गया पूरा का पूरा ICDS. और ये डिटेल में मैंने आपको बताया है, किसमें बताया, डिटेल में बताया। तो केवल इतना ही बताया कि कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट ICDS 3 है, 43 CB ने कहा और ICDS ने मान लिया कि एक्रूअल बेसिस पर हमको इनकम दिखानी होती है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से दिखाएंगे, 43 CB ने बोला। और इसके लिए इसने तीन मेथड्स बताए, पहला परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड, दूसरा बताया परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड में तीन मेथड बताए थे, पहला बताया कॉस्ट प्रोपोर्शन मेथड, दूसरा बताया इसने फिजिकल फिजिकल कंप्लीशन मेथड और दूसरा तीसरा बताया सर्वेयर मेथड, ठीक है ना। Not to apply service contract में रेवेन्यू, आप जो भी रेवेन्यू कलेक्ट होने वाली है जिसमें रिटेंशन मनी भी शामिल है, इंसेंटिव्स और क्लेम्स भी शामिल हैं जो हमको मिलने वाली हैं फ्यूचर में, उनको भी हम शामिल करते हैं। कॉस्ट में डायरेक्ट कॉस्ट शामिल हो जाती है, एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट शामिल हो जाती है, कॉन्ट्रैक्ट सिक्योरिंग कॉस्ट शामिल हो जाता है, इंटरेस्ट शामिल हो जाता है, लेकिन इसमें शामिल नहीं होता है तो क्या नहीं शामिल होता है, इसमें शामिल नहीं होता है interest, capital gains and dividend, जिसके लिए Taxation ने अलग से प्रोविजन बना रखा है। रेवेन्यू, रेवेन्यू को आपको मैंने बताया कि हम एक्यूमुलेटिव बेसिस पर लेते हैं, पिछले साल का ठीक है, लेकिन इस साल का जब कैलकुलेशन करेंगे तो पिछले साल को मिला करके करेंगे टोटल कंप्लीशन, उसमें से माइनस कर देंगे जितनी रेवेन्यू पिछले साल तक रिकॉग्नाइज की है उसको माइनस, जितनी कॉस्ट पिछले साल तक रिकॉग्नाइज की है वो माइनस। कंबाइनिंग और सेगमेंटिंग कॉन्ट्रैक्ट, कंबाइनिंग का मतलब होता है कंबाइन करना, कई कॉन्ट्रैक्ट अलग अलग दिखते हैं लेकिन उनको एक कॉन्ट्रैक्ट मानना, ICDS सिंगल कॉन्ट्रैक्ट पर मानना, एक ही कॉन्ट्रैक्ट लगता है लेकिन उनको अलग अलग करना, वो हमारा होता है सेगमेंटिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, सेगमेंट करना अलग अलग, सेपरेशन। एडिशनल एसेट्स के लिए मैंने बता दिया, जो भी एडिशनल एसेट्स बनती है उसका निगोशिएशन और उसका टेक्नोलॉजी फंक्शंस डिजाइन अलग होता है, तो उसके लिए हम उसको सेपरेट एसेट मानते हुए डील करते हैं, सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट मानते हुए डील करते हैं। That is the completion of ICDS 3। Next session में हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए tata and bye bye, thank you, thanks a lot.